नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सबका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel dear Guruji पर। सो गाइस, UP current affair के पार्ट नंबर फोर में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो को शुरू करते हैं, इसके पहले आपको एक छोटी सी जानकारी और देना चाहूँगा कि जिस तरह से वीडियो मैं यूट्यूब पर डालता हूँ उसी तरह के वीडियोस मैं UNACADEMY पर डालता हूँ। वहाँ पर मैं एक एजुकेटर हूँ और वहाँ पर भी मैं आपको इसी तरह के वीडियोस प्रोवाइड कर रहा हूँ। UP current affair हो गया, UP Special हो गया, बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस वहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ। तो वहाँ पर आप हमको फॉलो कर सकते हैं, उन सारे वीडियोज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरी प्रोफाइल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर क्लिक करके हमको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आते हैं आज के वीडियो पर। तो यहाँ पर पहला पॉइंट है भाई, पिछले पॉइंट, पिछले तीन पार्ट अगर आपने नहीं देखा है तो आपको वो पार्ट भी देखने को मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में बना दिया है। तो यहाँ पर पहला पॉइंट है विधानमंडल क्षेत्र विकास निधि के मार्गदर्शी सिद्धांतों में संशोधन। जी हाँ, 5 जुलाई 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा विधानमंडल क्षेत्र के विकास निधि के मार्गदर्शी सिद्धांतों में संशोधन किया गया। तो आपसे पूछा जाए कब संशोधन किया गया, तो आपको ये डेट याद रखनी है 5 जुलाई 2018 को। इसके अलावा इस संशोधन के तहत क्या हुआ है भाई, इस संशोधन के तहत अब विधानमंडल के सदस्यों को उनके क्षेत्र के विकास हेतु 2.4 यानी कि दो लाख चालीस करोड़ रुपए की धनराशि प्रदान की जाएगी। आपको ये पॉइंट भी याद रखना है। उसके अलावा इस धनराशि में प्रत्येक वित्त वर्ष के दौरान 2 करोड़ रुपए के ही वित्तीय कार्य होंगे, जबकि शेष 40 लाख रुपए जो हैं उनका उपयोग प्रत्येक तिमाही में निर्माण कार्यों पर लगने वाले जीएसटी की प्रतिपूर्ति में किया जाएगा। समझ गए, जो धनराशि है उसमें 2 करोड़ रुपए ही प्रत्येक वर्ष जो वित्तीय कार्य होंगे 2 करोड़ रुपये ही होंगे। उसके अलावा जो 40 लाख रुपए है वो तिमाही में जो जीएसटी निर्माण कार्य लगता है प्रतिपूर्ति में किया जाएगा। आते हैं अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट है इलाहाबाद में गंगा नदी पर नए पुल को मंजूरी। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट है। इलाहाबाद में गंगा नदी पर नए पुल की मंजूरी दी गई कब? 6 जून 2018 को आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति द्वारा इलाहाबाद के फाफा मऊ में, कहाँ पर? फाफा मऊ में राष्ट्रीय राजमार्ग 96 पर। ये चीज़ आपको याद रखनी है। 6 जून 2018 को फाफा मऊ में राष्ट्रीय राजमार्ग 96 पर गंगा नदी पर नए पुल के निर्माण को मंजूरी प्रदान की गई है। इसके अलावा यह पुल कितने लेन का होगा? ये पुल 6 लेन का होगा। उसकी लंबाई कितनी होगी? 9.9 किलोमीटर होगी। और इस पुल का निर्माण की जो लागत राशि होगी वो उन्नीस सौ अड़तालीस रुपये, उन्नीस सौ अड़तालीस दशमलव दो पाँच करोड़ रुपये होगी। समझ गए, इस पुल की लागत राशि उन्नीस सौ अड़तालीस दशमलव दो पाँच करोड़ रुपये होगी। और निर्माण अवधि कितनी होगी? 3 वर्ष इसकी निर्धारित की गई है। इसके अलावा जिसके दो दिसंबर 2021 तक पूरा होने की संभावना है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि जो इलाहाबाद में गंगा नदी पर नए पुल को मंजूरी दी गई है उसका लक्ष्य कितना रखा गया है, तो आप ये बता सकते हैं दिसंबर 2021 तक पूरा होने की संभावना है उसकी। आते हैं अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट हमारा दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस वे। देखिए, एक्सप्रेस वे वाले हो गए, जितने भी रोड्स बनते हैं, जितने भी चीज़ें नई निर्माण होते हैं, उसके बारे में हमको बहुत ही अच्छे से डेट्स याद रखना है और जितने उसमें आंकड़े होते हैं, कितना रुपया लग रहा है, ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। जैसे दिल्ली मेरठ एक्सप्रेस वे की बात करें तो सत्ताईस मई दो हज़ार अठारह को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा निजामुद्दीन पुल से दिल्ली उत्तर प्रदेश की सीमा तक विस्तारित जो लंबाई है कितनी, आठ हज़ार आठ दशमलव तीन छः जीरो, आठ दशमलव तीन छः जीरो किलोमीटर चौदह लेन वाले अभिगम नियंत्रित दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे का प्रथम चरण राष्ट्र को समर्पित किया गया। तो आपको यहाँ पर जो मेन पॉइंट्स वो याद रखना कि 27 मई 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा निजामुद्दीन पुल दिल्ली उत्तर प्रदेश की सीमा तक विस्तारित जो लंबाई जिसकी है आठ दशमलव तीन छः जीरो किलोमीटर है और कितने लेन का है, फोर्टीन लेन का, चौदह लेन वाले अभिगम नियंत्रित दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे का प्रथम चरण का चरण राष्ट्र को समर्पित किया गया। इसके अलावा इस परियोजना की कुल लंबाई बयासी किलोमीटर है, जिसमें पहले सत्ताईस दशमलव सात चार किलोमीटर चौदह लेन का होगा तथा शेष लंबाई छः लेन एक्सप्रेस वे होगा। समझ गए? या क्या याद रखना आपको, कुल लंबाई इसकी बयासी किलोमीटर है और पहले पहला जो सत्ताईस दशमलव सात चार किलोमीटर है वो चौदह लेन का होगा और शेष लंबाई जो होगा छः लेन का होगा। इसके अलावा यह पहला एक्सप्रेस वे होगा जिस पर दिल्ली व डासना के मध्य लगभग 28 किलोमीटर के खंड पर साइकिल पथ होगा। गाइस ये सारी चीज़ आपको पीडीएफ के रूप में प्रोवाइड करवाई जा रही है आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, तो वहाँ पर भी आप जुड़ करके इसको पा सकते हैं। इसके बाद अगला पॉइंट है भाई कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे। कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे ये भी 27 मई 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा सड़क मार्ग परियोजना Kundli Ghaziabad Palwal expressway eastern peripheral expressway के नाम से भी जाना जाता है, इसको राष्ट्र को समर्पित किया गया। और बेसिकली ये एक्सप्रेस वे की लंबाई कितनी है, 135 किलोमीटर। और ये एक्सप्रेस वे जो है राष्ट्रीय राजमार्ग वन यानी कि एन एच वन और एन एच टू को जोड़ता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपसे पूछा जाता है कौन सा expressway N H one N H two को जोड़ता है तो आपको याद रखना है ईस्टर्न पेरीफेरल एक्सप्रेसवे या गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे। इसके अलावा यह भारत का पहला स्मार्ट तथा हरित राजमार्ग है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ये बिल्कुल नोट डाउन करते चलिएगा। ये जो भारत का पहला तथा हरित राजमार्ग है और यह देश का पहला एक्सप्रेस वे है जिस पर पूर्णतः यानी कि सौर बिजली उपकरण का उपयोग किया गया, यानी कि जो 135 किलोमीटर तक जो है सौर बिजली का जो उपकरण है वो उपयोग किया गया है। इस एक्सप्रेस वे पर प्रत्येक 500 मीटर की दूरी पर वर्षा जल संचयन की व्यवस्था की गई है। साथ ही वाहनों की गति की जांच हेतु कैमरे भी स्थापित किए गए हैं, जिससे कि ओवर स्पीड वाहनों का चालन भी किया जा सके। बहुत ही हाँ, मतलब ये समझ लीजिए स्मार्ट, आप जैसे यहाँ पर बोला गया ना कि पहला स्मार्ट व हरित राजमार्ग है, तो बिल्कुल स्मार्ट वे एक्सप्रेस वे है ये है ये। इसके अलावा यह देश का पहला एक्सेस कंट्रोल हाईवे है, पहला एक्सेस कंट्रोल हाईवे है, मतलब कि वाहन जितना सफ़र करेगा उतना ही टोल देना होगा, समझ गए। ये पहला एक्सेस कंट्रोल हाईवे है। तो इसके बारे में ये जितने पॉइंट्स हैं बिल्कुल याद रखिएगा। जो गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेस वे है या ईस्टर्न पेरीफेरल एक्सप्रेस वे है, इसके बारे में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको आपको याद रखना है। चलिए आते हैं अगले पॉइंट पर। तो अगला पॉइंट है भाई वाराणसी में ग्रीन कॉरिडोर का निर्माण। जी हाँ, 28 मार्च 2018 को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण विद्यमान भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के बीच वाराणसी में बाईपास पर हरित गलियारा यानी कि ग्रीन कॉरिडोर के निर्माण हेतु समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। कब किया गया भाई? 28 मार्च 2018 को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के बीच, किस के बीच? भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के बीच वाराणसी में, वाराणसी में बाईपास पर हरित गलियारा यानी कि ग्रीन कॉरिडोर के निर्माण हेतु समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुआ। और इस समझौते के तहत क्या हुआ भाई? बेसिकली भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के सहयोग से वाराणसी में बाईपास पर एन एच छप्पन और एन एच उनतीस, बाईपास पर एन एच छप्पन एन एच उनतीस एक सौ सोलह दशमलव पाँच पाँच किलोमीटर तक हरित गलियारे को विकसित करेगा। तो आपको याद रखना किस पर? एन एच छप्पन एन एच उनतीस पर और सोलह दशमलव पाँच पाँच किलोमीटर तक हरित गलियारे यानी कि ग्रीन कॉरिडोर जो है वो विकसित किया जाएगा। अगला पॉइंट है समन्वित कृषि प्रणाली। समन्वित कृषि प्रणाली इसके बारे में जान लेते हैं भाई। 3 अप्रैल 2018 को उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा राज्य के 9 कृषि जलवायु क्षेत्रों यानी 9 जो कृषि जलवायु क्षेत्र के एक एक जनपद में समन्वित कृषि प्रणाली विकसित करने का निर्णय किया गया है। तो 3 अप्रैल 2018 को उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा राज्य के जो 9 कृषि जलवायु क्षेत्र होते हैं उनके एक एक जनपद में समन्वित कृषि प्रणाली विकसित किया करने का निर्णय लिया गया है। और यह प्रणाली जो है प्रदेश में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय अर्धशुष्क उष्णकटिबंधीय फसल अनुसंधान संस्थान I C R I S T द्वारा विकसित किया जा रहा है। आपको बस याद रखना है कि ये प्रणाली है किसके द्वारा विकसित किया जा रहा है, तो I C R I S T द्वारा, समझ गए। इसके अलावा इस प्रणाली के अंतर्गत मुख्य रूप से स्थानीय स्तर पर उपलब्ध प्राकृतिक संसाधनों एवं मौसम की जानकारी जैसे आधारभूत आंकड़ों पर ही कृषि प्रणाली का निर्धारण निर्धारण करते हुए कृषकों के खेत पर संबंधित कृषि प्रणाली का उपयोग किया जाएगा। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, बट ये दोनों पॉइंट आपको बेसिकली याद रखने हैं, पहला पॉइंट और ये दूसरा पॉइंट। इसके बाद बात करते हैं अगले पॉइंट के बारे में। तो अगला है भाई दिल्ली, कानपुर दिल्ली के मध्य हवाई सेवा। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी कानपुर में प्लेटफॉर्म या ऐसी कुछ चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलेंगी। एक चकेरी है, बट वहाँ पर, वहाँ से कोई यात्रा, यात्री मतलब जा करके कोई यात्रा नहीं कर सकता है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या है, कानपुर तीन जुलाई 2018 को, तीन जुलाई 2018 को कानपुर दिल्ली के मध्य हवाई उड़ान सेवा शुरू की गई। कब? 3 जुलाई 2018 को शुरू की गई। और इस सेवा की शुरुआत भारत सरकार की उड़ान योजना उड़े देश का, उड़े देश का आम नागरिक के तहत की गई। किसके? ये याद रखना भाई, इस सेवा की जो शुरुआत की गई है भारत सरकार की उड़ान योजना, इसका टैगलाइन याद रखना, उड़े देश का आम नागरिक के तहत की गई। और दोनों शहरों के बीच यह सेवा स्पाइस जेट विमानन सेवा ने शुरू किया। किसने शुरू किया? स्पाइस जेट। स्पाइस जेट का नाम आप लोगों ने सुना किया है, सुना ही होगा। तो स्पाइस जेट ने इस सेवा को शुरू किया। अगला पॉइंट है आपका उत्तर प्रदेश निवेशक शिखर सम्मेलन। जी हाँ, 21, ये इसके बारे में तो मैं आपको स्पेशली बता चुका हूँ कि जो सबमिट हुआ था निवेशन, निवेश करने वाला उत्तर प्रदेश में, तो वो 21 और 22 फरवरी के बीच हुआ था। कहाँ पर हुआ था? इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान लखनऊ में हुआ था। उत्तर प्रदेश इन्वेस्टर समिट, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है आपका। और सम्मेलन का जो उद्घाटन है वो किसने किया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 21 फरवरी 2018 को किया था। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने देश के पहले औद्योगिक पोर्टल निवेश मित्र का, अगर आपसे पूछा जाए निवेश मित्र का शुभारंभ कब किया गया या किस, अ, आ, <clears throat> किस वक्त किया गया, तो आपको बताना है कि उत्तर प्रदेश इन्वेस्टर समिट के समय पर या 21-22 फरवरी के बीच हुआ था। इसके अलावा इसके अलावा इसमें एक इम्पोर्टेंट पॉइंट और है कि ये जो इसका समापन है उसको किसने किया था, तो इसका समापन किया था 22 फरवरी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा किया गया था। अगला पॉइंट है उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र। जी हाँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। 12 मार्च 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रो ने मिर्जापुर जिले के विजयपुर गांव में स्थापित सौर ऊर्जा संयंत्र को का संयुक्त रूप में लोकार्पण किया। कब किया भाई? 12 मार्च को किया। और बेसिकली कहाँ पर किया? मिर्जापुर जिले के विजयपुर नामक गांव में। इसके अलावा यह प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र है, तो इसके बारे में याद रखना है। प्रदेश का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र कब स्थापित किया गया, लोकार्पण कब किया गया। इसके अलावा इस संयंत्र की जो उत्पादन क्षमता है 75 मेगावाट है, आपको ये पॉइंट याद रखना है। इसके अलावा फ्रांसीसी firm N E N G I E द्वारा यह संयंत्र लगभग 500 करोड़ रुपए की लागत से निर्मित किया गया, तो इसको ये लागत याद रखना है और ये फ्रांसीसी जो फर्म है इसका नाम याद रखना है। तो इसकी जो क्षमता है 75 मेगावाट, इसको याद रखना है। अगला पॉइंट है उत्तर प्रदेश संगठित अपराध नियंत्रण विधेयक। जी हाँ, ये भी इसके बारे में यूपी को का आप लोगों ने सुना होगा। यूपी कोका बेसिकली किस लिए होता है, तो उत्तर प्रदेश संगठित अपराध नियंत्रण विधेयक यानी कि यूपी कोका जो है वो विधानसभा द्वारा 27 मार्च 2018 को ध्वनिमत से दोबारा पारित किया कर दिया गया और राज्यपाल की अनुमति के लिए इसको भेज दिया गया। इससे पूर्व 21 दिसंबर को भी यह विधेयक विधानसभा में पारित किया गया था। इसके बाद इसे विधानसभा विधान परिषद को भेजा गया था, जहां 13 मार्च 2018 को इसकी इसको अस्वीकृत कर दिया गया था। अब देखिए इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है भाई, मेन कि संविधान अनुच्छेद, संविधान का जो अनुच्छेद है एक सौ सत्तानवे, उसके तहत विधान परिषद द्वारा अस्वीकृत या संशोधित विधेयक विधानसभा द्वारा दोबारा पारित किए जाने पर दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाएगा। समझ गए ना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तानवे के तहत क्या है भाई, विधान परिषद द्वारा अस्वीकृत या संशोधित विधेयक विधानसभा द्वारा दोबारा पारित किए जाने पर दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाएगा। सो गाइस, आज के ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ये था भाग, पार्ट फोर। पार्ट फाइव में आपको और भी कुछ चीज़ें मिलेगी देखने को। इसके बाद आदतन वन लाइनर में करवाऊंगा। पार्ट फाइव के बाद वन लाइनर, जितने भी इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स हैं, एक एक वीडियो में मैं चालीस चालीस वन लाइनर कराऊंगा, जिससे आपके कम से कम दो तीन दो चार सौ वन लाइनर तैयार हो जाए और आपका उत्तर प्रदेश का जो भी करंट अफेयर है वो यहाँ पर कंप्लीट कर दूंगा। तो बस आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जिससे आपको हमारे अपडेट मिलते रहे। तो अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।